हेलो स्टूडेंट, मैं एस एस यादव ekaksha में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा बारह की पाठ्य पुस्तक मानव भूगोल के मूल सिद्धांत। और देखिए बच्चों, हमने अध्याय पाँच में पढ़ा था प्राथमिक क्रियाकलाप और अध्याय छः में जो हमने पढ़ा था द्वितीय क्रियाकलाप, और आज बच्चों जो हम पढ़ेंगे तृतीय क्रियाकलाप। तो देखिए हमारा अध्याय कौन सा है, सात, और जिसमें कौन कौन से क्रियाकलाप दिए हुए हैं, तृतीयक, और कौन से हैं, चतुर्थ। इस तरह से हम दोनों क्रियाकलापों का अध्ययन किसमें करेंगे, इसी अध्याय में करेंगे बच्चों। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है कौन सा है, तृतीय क्रियाकलाप। तो बच्चों जल्दी से तैयार हो जाइए और निकालिए अपनी कॉपी पेन। और सबसे पहले देखिए आपको मैं एक चित्र दिखा रहा हूं, और देखिए बच्चों इसके अंदर देखिए तीन यहाँ पर व्यक्ति है और उसके बाद एक यहाँ पर है। तो आप बच्चों बताइए जो आप चित्र देख रहे हैं वो किसके चित्र हैं यहाँ पर? तो यहाँ आप देखेंगे बच्चों कि यहाँ पर एक शिक्षक है, एक डॉक्टर है, एक इंजीनियर है और उसके बाद एक वकील को दिखाया गया है। ये सब लोग अपने अपने कार्य के क्या होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं। और इसी से आज आप अंदाजा लगा लेंगे कि आज का जो हमारा बिंदु होगा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो इन्हीं से संबंधित है। और ये सब देखिए अपने अपने क्षेत्रों के क्या है, विषय विशेषज्ञ हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये अपने व्यवसाय के लिए क्या है, एक तरह से विशिष्ट व्यक्ति हैं। और देखिए बच्चों ये सब अपने अपने क्षेत्रों में क्या देते हैं, सेवाएं देते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो किससे संबंधित है, सेवाओं से संबंधित, संचार से संबंधित, परिवहन से संबंधित, व्यापार से संबंधित। और उसी टॉपिक का नाम है क्रियाकलाप। कौन से क्रियाकलाप, तृतीय क्रियाकलाप। तो सबसे पहले हम जानेंगे तृतीय के क्रियाकलाप क्या होते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पर, और नोट करिए आज के हमारे बिंदु को। उसके बाद देखिए जनशक्ति सेवा सेक्टर का एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि अधिकांश तृतीय क्रियाकलापों का निष्पादन कुशल श्रमिक, मैंने कहा था ना ये सभी व्यक्ति अपने अपने कार्यों में क्या होते हैं, कुशल होते हैं, दक्ष होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं। आगे देखिए व्यावसायिक दृष्टि से प्रशिक्षित विशेषज्ञ और परामर्शदाताओं द्वारा होता है। तो देखिए आपने देखा परामर्शदाता या अपने व्यवसाय में क्या बताए गए, विशेषज्ञ बताए गए हैं। और आगे देखिए तृतीय क्रियाकलापों में उत्पादन और विनिमय दोनों सम्मिलित होते हैं। बच्चों इस अर्थ को समझना, उत्पादन का जो अर्थ है वो किससे लिया गया है, सेवाओं से लिया गया है, जो विभिन्न प्रकार की सेवाएं दी जाती हैं। किसके द्वारा, देखिए एक शिक्षक द्वारा क्या कराया जाता है, सेवा। कौन सी सेवा, अध्यापन।
वकील के द्वारा कानूनी प्रक्रिया बताई जाती है, डॉक्टर के द्वारा मरीज का इलाज किया जाता है। ये सारी क्या है? सेवाएं हैं बच्चों। आगे देखिए दूसरा जो शब्द आया है अपने इसमें कौन सा है? विनिमय। विनिमय के अंदर देखिए एक स्थान से दूसरे स्थान के ऊपर वस्तुओं को लाना और ले जाना, इसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है? देखिए संचार और परिवहन की जरूरत पड़ती है बच्चों। तो यहां अब आप देखिए विनिमय में हम किसको पढ़ेंगे? संचार और परिवहन। उत्पादन में प्रमुख रूप से हम किसको पढ़ते हैं? सेवाओं को। एक चीज और भी शामिल कर सकते हैं बच्चों इसके अंदर विनिमय के लिए, व्यापार, जिसे हम वाणिज्य भी कहते हैं। तो यहाँ हम तृतीयक जो सेवाएं हैं उनमें किस किस का अध्ययन करेंगे? सेवाएं, संचार, परिवहन और व्यापार। और इन तीनों का संबंध किससे है? विनिमय से। उत्पादन का संबंध किससे है? सेवाओं से। और देखिए बच्चों, उत्पादन में सेवाओं की उपलब्धता शामिल होती है जिनका उपभोग किया जाता है। और देखिए बच्चों विनिमय को देखिए, विनिमय के अंतर्गत व्यापार, परिवहन और संचार सुविधाएं सम्मिलित होती हैं। अगर आपसे पूछा जाए बच्चों कि तृतीय क्रियाकलापों का संबंध किससे है? उत्पादन और विनिमय से। उत्पादन में किसको शामिल करते हैं? सेवाओं को। और विनिमय में किसको शामिल करते हैं? व्यापार, परिवहन और संचार को शामिल करते हैं। और इन्हीं को हम डिटेल से आगे पढ़ेंगे भी तृतीय क्रियाकलापों के अंतर्गत। आगे देखिए बच्चों, तृतीयक क्रियाकलापों में मूर्त वस्तुओं के उत्पादन के बजाय सेवाओं का व्यावसायिक उत्पादन सम्मिलित होता है। तो देखिए प्रमुख रूप से किसको शामिल किया गया है? सेवाओं को। और सेवाएं क्या है? अपने आप में कोई ना कोई व्यवसाय होती है। आगे बढ़ते हैं, देखिए बच्चों द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलापों में अंतर पिछले अध्याय में हमने पढ़े थे। देखिए कौन से क्रियाकलाप? द्वितीयक क्रियाकलाप। और आज जो हम पढ़ेंगे कौन से पढ़ेंगे? तृतीयक क्रियाकलाप। इन दोनों में प्रमुख रूप से अंतर क्या है बच्चों? आपको याद होगा द्वितीयक क्रियाकलाप के अंदर विनिर्माण, अर्थात किसी ना किसी वस्तु का क्या किया जाता था? निर्माण किया जाता था। और यहाँ पर देखिए निर्माण के साथ साथ देखिए यहाँ पर उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाना, ले जाना और उनसे संबंधित सेवाएं देना, अर्थात यहाँ जो सेवा देने वाले लोग क्या होंगे? अपने विषय में दक्ष होंगे, विशेषज्ञ होंगे, उनको शामिल किया जाता है। तो देखिए बच्चों, सेवाओं द्वारा उपलब्ध विशेषज्ञता उत्पादन तकनीकों, मशीनरी और फैक्ट्री प्रक्रियाओं की अपेक्षा। यहाँ पर जो ध्यान दिया गया है वो क्या है? कर्मियों की विशिष्टीकृत अर्थात विशेषीकृत होते हैं वो किसमें? कुशलताओं, अनुभव और ज्ञान पर अत्यधिक निर्भर करती है। तो देखिए उनका अनुभव और उनका ज्ञान और साथ में उनकी क्या है? कुशलता, दक्षता, जिसे हम एक नाम देते हैं बच्चों अपने विषय में कौशल या कहते हैं पारंगत अपने विषय में। उसके बाद देखिए विकसित अर्थव्यवस्था में बहुसंख्यक श्रमिक तृतीयक क्रियाकलापों में रोजगार पाते हैं। तो बच्चों याद रखना, जो विकसित देश है वहां पर कौन सी सेवाओं में लगे हुए होते हैं या कौन से क्रियाकलापों में देखिए लोग लगे हुए होते हैं, तृतीयक क्रियाकलापों में अधिक संख्या, बहुसंख्यक का मतलब होता बहुत ज्यादा। और देखिए बच्चों, और अपेक्षाकृत कम संख्या में द्वितीयक सेक्टर में कार्यरत होते हैं। तो द्वितीय क्षेत्र में विकसित देशों के लोग कम कार्य करते हैं। आपसे पूछा जाए, एक प्रश्न पूछा जाए कि विकसित देशों के श्रमिक या कार्मिक सबसे ज्यादा कौन से क्रियाकलापों में देखिए संलग्न होते हैं, तो हमें लिखना है उसका उत्तर तृतीय क्रियाकलाप में। इस तरह से देखिए हम यहाँ पर द्वितीयक और तृतीय क्रियाकलापों में क्या देखते हैं, अंतर देखते हैं। अब बच्चों देखिए अपने इसमें आता है तृतीयक क्रियाकलाप कौन कौन से हैं, कौन कौन से प्रकार के हैं, जिनका अध्ययन हम हमारी पाठ्यपुस्तक में करेंगे। तो देखिए तृतीयक क्रियाकलाप के प्रकार सबसे पहले बच्चों दिया हुआ है अपने इसमें व्यापार एवं वाणिज्य, और देखिए दूसरा जो दिया हुआ है जिसका नाम क्या है, परिवहन, और तीसरा देखिए बच्चों अपने इसमें आता है संचार, और नंबर चार पर क्या है, सेवाएं। मैंने पहले बताया था ये तीनों तो विनिमय में, और सेवाएं किसमें आती हैं बच्चों, उत्पादन में। अच्छे से याद कर लेना इस बिंदु को। और आपसे पूछा जाए तृतीय क्रियाकलापों के उदाहरण दीजिए, उनके प्रकार बताइए, तो ये चार प्रकार आपको याद करने हैं। और मैं दोबारा से फिर रिवाइज करवा रहा हूं। सबसे पहले व्यापार, परिवहन, संचार और सेवाएं। तो बच्चों अब सबसे पहले हम किसको पढ़ेंगे, व्यापार एवं वाणिज्य को पढ़ेंगे, और उसके बाद क्रम से हम एक एक करके सारे बिंदुओं को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास आता है व्यापार एवं वाणिज्य। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं व्यापार। बच्चों व्यापार किसे कहते हैं, आपने इसके बारे में काफी सुना होगा। दो व्यक्ति या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में वस्तुओं का आदान प्रदान अब आदान प्रदान में एक खरीदने वाला होता है और एक बेचने वाला होता है। इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? व्यापार कहते हैं। और इसी को हमने परिभाषित भी किया गया है। और देखिए बच्चों, एक चित्र भी आपको दिखाया गया, दो व्यक्ति दिखाए और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिखाया गया, यानी दो व्यक्ति या दो देश भी हो सकते हैं या दो से अधिक देश भी हो सकते हैं। और ऐसे व्यापार को कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। और देखिए दो व्यक्तियों के बीच में, दो देशों के बीच में, दो राज्यों के बीच में, इस तरह से व्यापार अनेक प्रकार का होता है, जिसमें एक क्रेता होता है और एक विक्रेता होता है। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ देखेंगे व्यापार वस्तुतः अन्यंत्र उत्पादित मदों का क्रय और विक्रय है। देखिए क्रय खरीदने वाला, विक्रय कौन होता है? बेचने वाला। और इसी डायग्राम में इस चीज को दिखाया गया है, विश्व का मानचित्र है और आपस में देखिए छोटे-छोटे लाइनें बनाई गई हैं कि देशों के मध्य होने वाले व्यापार को बताया गया है। तो बच्चों याद रखना, व्यापार का संबंध किससे होता है? खरीदने और बेचने की क्रिया से होता है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं व्यापार और वाणिज्य के प्रकार। और व्यापार और वाणिज्य के प्रकार में देखिए दो तरह के व्यापार बताए गए हैं, एक का नाम थोक व्यापार और दूसरे का नाम क्या है बच्चों? फुटकर व्यापार। और ये नाम आपने काफी सुने भी होंगे, जैसे थोक व्यापार और दूसरा कौन सा है बच्चों? फुटकर व्यापार। और अक्सर आपने इनके बारे में सुना होगा, जैसे बात करते हैं हम थोक व्यापार, बड़े व्यापारियों को क्या कह देते हैं हम? थोक व्यापारी। ये सीधे कंपनी से माल को उठाते हैं और उसके बाद देखिए थोक व्यापार से ही के किसका जन्म होता है? फुटकर व्यापार का जन्म होता है। और फुटकर व्यापार में आपको दृश्य याद आया होगा, आपके घर के आसपास रेडी वाला देखिए सामान लेके आता है, जैसे सब्जियां या घरेलू सामान, और उसकी आवाज़ लगाता है, तो उसका संबंध किससे होता है? फुटकर व्यापार से होता है। अब एक एक को हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं थोक व्यापार। और देखिए बच्चों, एक थोक व्यापार की एक शॉप आपको दिखाई गई है और यहाँ पर देखिए विभिन्न प्रकार के फल और सब्जियां हैं, जो देखिए कि किसके रूप में है, थोक व्यापार के रूप में। और यहाँ पर आप देखेंगे एक बड़ा आकार होता है। और यहाँ पर देखिए अगर हम देखते हैं सीधा माल उत्पादक से किसके पास आता है, इन व्यापारियों के पास, जिसका हमने चित्र भी यहाँ पर दिखाया है। अब देखिए हम परिभाषित रूप से देख लेते हैं बच्चों, थोक व्यापार का गठन अनेक बिचौलिए, यहां पर एक शब्द आया है बिचौलिए, यानी उत्पादक और ये जो व्यापारी हैं इन दोनों के बीच के अंदर एक कड़ी होती है जो दोनों को जोड़ती है, उसको क्या कहा जाता है? बिचौलिए। और आगे देखिए सौदागरों, दूसरा शब्द काम में क्या लिया है? बिचौलिए सौदागर, जो सौदा करवाते हैं दोनों के बीच, और पूर्ति घरों द्वारा होता है, जो क्या करवाते हैं? सामान की पूर्ति करवाते हैं।
न कि फुटकर भंडारों द्वारा होता है। देखिए ये व्यापार किस पर आधारित है? बिचौलियों पर आधारित या सौदागरों पर आधारित होता है। इनका संबंध फुटकर से नहीं होता है। इस तरह से बड़ी दुकान, और वहां पर देखिए इन दुकानों की सबसे बड़ी विशेषता होती है माल यहाँ अत्यधिक मात्रा में होता है। और आगे देखिए यहाँ पर श्रृंखला भंडारों सहित कुछ बड़े भंडार विनिर्माताओं से सीधी खरीद करते हैं। यहां बात आई है विनिर्माता, जो उद्योगपति हैं या हम कह दें जो उत्पादन करने वाले हैं, उन लोगों से सीधा संबंध होता है और यहां से माल को उठाते हैं और बड़े-बड़े भंडारों में क्या करते हैं, इनको सुरक्षित कर दिया जाता है। उसी को हम क्या कहते हैं, श्रृंखला भंडार। और वहां से ये माल खरीदते हैं। कौन? ये कौन है? थोक विक्रेता है बच्चों ये। आगे देखिए, फिर भी बहुसंख्यक फुटकर भंडार बिचौलिए स्रोत से पूर्ति लेते हैं। और आगे बताया गया देखिए, थोक विक्रेता प्राय फुटकर भंडारों को उधार देते हैं। तो देखिए सीधा सा है, सबसे पहले थोक विक्रेता, और थोक विक्रेता से जिसका संबंध है वो किसका है? फुटकर का। तो सीधी बात है, थोक विक्रेता जो होते हैं किसको सामान देते हैं? फुटकर विक्रेताओं को सामान देते हैं, और जिससे जन्म होता है फुटकर व्यापार का। भंडारों को कैसे देते हैं? उधार। यहां तक कि फुटकर विक्रेता अधिकतर थोक विक्रेता की पूंजी पर ही अपने कार्य का संचालन करते हैं, क्योंकि फुटकर जो व्यापारी होते हैं, जो व्यापार करते हैं, छोटा-छोटा व्यापार करते हैं, उनके पास इतनी पूंजी नहीं होती है, इसलिए इनको थोक विक्रेताओं से माल किस में मिल जाता है? उधार में मिल जाता है। और जब फुटकर विक्रेता देखिए उस माल को बेच देते हैं और जो इनकम होती है उस इनकम से देखिए इन थोक विक्रेताओं से जो भी इनकी लागत होती है उसको क्या कर देते हैं, उसकी जो उधारी होती है उसको चुकता कर देते हैं। इस तरह से देखिए दूसरा देखिए बच्चे एक चित्र और देखिए, और ये चित्र आप देखेंगे कैसा चित्र है, फुटकर व्यापार का। आप देखिए यहाँ एक रेहड़ी वाला है और इसने देखिए कुछ सामान रखे हुए हैं, यहाँ पर फल है, सब्जियां हैं, ऐसे कुछ भी, और घरेलू सामान भी देखिए वो लोग रख लेते हैं। इसलिए हमने एक यहाँ पर बाजार का एक सीन लिया है जो किसको प्रदर्शित कर रहा है, फुटकर व्यापार को प्रदर्शित कर रहा है। बच्चों अब दोनों चित्रों को देखकर आपके मन के अंदर भी देखिए या मस्तिष्क पटल पर भी ये बिंब बना होगा, थोक व्यापार की दुकान कैसी थी और फुटकर व्यापार की दुकान कैसी है। अब देखिए यहाँ पर और देखते हैं। अब वैसे आप देखेंगे तो ये लेख देखिए आसपास के क्षेत्रीय लोग ही होते हैं जो इस तरह से फुटकर का काम करते हैं। ये वह व्यापारिक क्रियाकलाप है जो उपभोक्ताओं को वस्तुओं के प्रत्यक्ष विक्रय से संबंधित है। उपभोक्ता कौन होते हैं? खरीदने वाले। जैसे इन फलों का उपभोग करने वाले कौन लोग हैं? खरीदने वाले। इनका सीधा संबंध किससे होता है? उपभोक्ताओं का।
लेकिन थोक व्यापार में देखिए सीधा संबंध किससे था? थोक व्यापार की बच्चों यदि हम बात करें, उनका संबंध था उत्पादक से। इनका संबंध उत्पादक से नहीं होता है। जहां पर चीजें उत्पादित हो रही हैं उनसे कोई संबंध नहीं होता। इनका संबंध देखिए किनसे होता है? उपभोक्ताओं से। और माल कहां से लेते हैं ये? थोक विक्रेताओं से लेते हैं। कैसे लेते हैं? उधार में, या पूंजी इनके पास नगद होती है तो उसका प्रयोग भी कर लेते हैं। अब आगे देखिए, इसमें अधिकांश फुटकर व्यापार केवल विक्रय से नियत प्रतिष्ठानों और भंडारों में संपन्न होता है। अब उदाहरण भी दिया है, देखिए बच्चों, उदाहरण में देखिए फेरी, रेड़ी, ट्रक, द्वार से द्वार, डाक, आदेश, दूरभाष, स्वचालित बिक्री, मशीनें तथा इंटरनेट, ये सब किसके हैं? फुटकर व्यापार के उदाहरण है। परीक्षा में पूछा जाए बच्चों, इंटरनेट किसमें आता है, थोक में या फुटकर में? तो सीधा सा है किसमें आ रहा है। ये हमारी पाठ्य पुस्तक में दिए गए कुछ एग्जाम्पल हैं और इन्हें अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि ये चीजें भी एग्जाम में पूछ ली जाती हैं और कई बार अंतर भी पूछा जाता है। फुटकर व्यापार और थोक व्यापार में क्या अंतर है, इस तरह के देखिए क्वेश्चन कई बार पूछ लिए जाते हैं बच्चों। अब आगे चलते हैं और आगे देखिए व्यापार एवं व्यापारिक केंद्र। देखिए बच्चों, व्यापार करने के लिए कुछ केंद्रों की आवश्यकता पड़ती है, उन केंद्रों को कहा जाता है व्यापारिक केंद्र। अब देखिए आपके मन में आया होगा व्यापारिक केंद्र क्या होते हैं। व्यापारिक केंद्र वो होते हैं जहां पर वस्तुओं का क्या किया जाता है, संग्रह किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है भंडारों में। बड़े बड़े देखिए यहाँ पर भंडार बनाए जाते हैं और उनके अंदर इनको क्या कर लिया जाता है, संग्रहित कर लिया जाता है, यानी एकत्रित की जाती है यहाँ वस्तुओं को। और दूसरा देखिए उसके बाद उनका क्या किया जाता है, वितरण किया जाता है। और इस तरह से संग्रहण और वितरण के जो केंद्र होते हैं, जो बिंदु होते हैं, उन्हीं को कहा जाता है व्यापारिक केंद्र। तो बच्चों याद रखना, व्यापारिक केंद्रों में दो गतिविधियां होती हैं। दो कौन कौन सी? एक तो वस्तुओं का संग्रह करना और एक वस्तुओं का वितरण करना, इसीलिए इनको कहा जाता है व्यापारिक केंद्र। और भी बच्चों याद रखना, ये व्यापारिक केंद्र गांवों में भी हो सकते हैं, शहरों में भी हो सकते हैं। तो इस तरह से हम व्यापारिक केंद्रों को देखेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले बात करते हैं फुटकर और थोक व्यापार अथवा वाणिज्य की सभी सेवाओं का विशिष्ट उद्देश्य लाभ कमाना होता है। चाहे आप कोई सा भी व्यापार देखें, थोक व्यापार देखें या फुटकर व्यापार देखें, दोनों का मूल उद्देश्य क्या है? लाभ कमाना होता है। देखिए दोनों का मूल उद्देश्य, यह सारा काम कस्बों और नगरों में होता है। तो देखिए ये काम कहां पर होता है? या तो ग्रामीण परिवेश में या शहरी परिवेश में।
जिन्हें व्यापारिक केंद्र कहा जाता है। और व्यापारिक केंद्र की विशेषता मैंने बताई, व्यापारिक केंद्र में क्या होता है बच्चों? वस्तुओं का संग्रह और वस्तुओं का वितरण होता है। और देखिए, स्थानीय स्तर पर वस्तु विनिमय से लेकर, विनिमय का मतलब आदान प्रदान से लेकर अंतरराष्ट्रीय सोपान पर मुद्रा विनिमय तक व्यापार के उत्थान ने अनेक केंद्रों और संस्थाओं को क्या दिया है? जन्म दिया है। जैसे कि व्यापारिक केंद्र, और इन्हीं व्यापारिक केंद्रों का दूसरा नाम क्या है बच्चों? संग्रहण और वितरण केंद्र भी कहते हैं। संग्रहण और वितरण के बिंदु भी कहा जाता है। देखिए बच्चों, एक यहाँ पर एक और शब्द आया है, वस्तु विनिमय। वस्तु विनिमय देखिए पहले हमारे यहाँ भी चलता था देश के अंदर, और ग्रामीण पेश में आज भी वस्तु विनिमय का चलन है। वस्तु के बदले वस्तु लेना और देना। जैसे गांवों के अंदर जो देखिए एक चलन पाया जाता है, एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का आदान प्रदान कर लेते हैं। जैसे सब्जी वाला आया, अब वो सब्जी देखिए यहाँ मुद्रा में नहीं देता, किसमें देता? अनाज के बदले। ग्रामीण परिवेश में अनाज मिलता है, जैसे गेहूं है, चावल है, चना है, उसके तोल के भाव में क्या देता है? सब्जियां देता है। ये कहलाता वस्तु विनिमय। दूसरा एक शब्द और आया हमारे पास, मुद्रा विनिमय। जब देखिए हम विनिमय का माध्यम किसको बना लेते हैं? मुद्रा को। जैसे शहरी क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में लोगों के पास क्या होती है? मुद्रा होती है। वो सब्जी खरीदने जाएंगे तो यहाँ किसका प्रयोग करेंगे? मुद्रा का प्रयोग करते हैं। लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में देखिए, आज भी देखिए ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा होने के कारण किसका चलन पाया जाता है? वस्तु विनिमय का। और शहरी क्षेत्रों में मुद्रा विनिमय का देखिए माध्यम होता है, जिनसे वस्तुओं का क्या करते हैं? आदान प्रदान करते हैं। और इसी चीज़ को बताया, ये याद रखना, मैं बार बार इस पर जोर दे रहा हूँ। व्यापारिक केंद्रों की पहचान क्या है? जहाँ वस्तुओं का संग्रहण किया जाता है और वस्तुओं का क्या किया जाता है? वितरण किया जाता है। और आगे देखते हैं, देखिए बच्चों, व्यापारिक केंद्रों के प्रकार। जो ये व्यापारिक केंद्र हैं, ये यहाँ पर बताए गए प्रकार, ये दो प्रकार के तो होते हैं, एक तो ग्रामीण और दूसरा कौन सा होगा? शहरी। सीधा सा है, देखिए, एक तो ग्रामीण विपणन केंद्र और दूसरा कौन सा है? नगरीय बाजार केंद्र। तो कितने भागों में बांटा जाता है बच्चों? दो भागों में। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। जो व्यापारिक केंद्र होते हैं बच्चों, कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। दो कौन कौन से? याद करने के लिए सीधे से आप याद रखना, एक तो कौन से होंगे हमारे ग्रामीण क्षेत्र के, दूसरे कौन से होंगे बच्चों? शहरी क्षेत्र के। अब दोनों को हम पढ़ेंगे, ग्रामीण क्षेत्र के अंदर क्या होता है और शहरी क्षेत्र के अंदर क्या होता है। देखिए, ग्रामीण क्षेत्र की यदि बात करें बच्चों, तो ग्रामीण क्षेत्र में ग्रामीण वस्तुएं होती हैं जो उस मार्केट में आती हैं और उस मार्केट को जो चलाने वाले लोग स्थानीय लोग होते हैं। लेकिन नगरीय बाजार के अंदर की यदि हम इस केंद्रों की बात करें तो यहाँ कुछ देखिए व्यवसायीकरण हो चुका होता है।
और यहाँ पर मंडियों की स्थापना कर दी जाती है जिस पर सरकार का भी नियंत्रण होता है। तो अब हम इन दोनों केंद्रों को देखते हैं। सबसे पहले देखिए ग्रामीण विपणन केंद्र, यानी ग्रामीण क्षेत्र की मंडियां जिसे हम कहते हैं, और वो ही ग्रामीण क्षेत्र के क्या है, व्यापार के केंद्र हैं। तो एक चित्र दिखाया गया है, देखिए बच्चों यहाँ पर महाराष्ट्र के एक गांव का चित्र है जहां पर लोग कच्चे केला लेके आए हैं। देखिए चित्र में क्या दिख रहे हैं, कच्चे केला दिख रहे हैं, और यहां पर देखिए ये कच्चे केला को ये ग्रामीण लोग बेच रहे हैं। और इस तरह की जो प्रवृत्तियां पाई जाती है वो कहां देखने को मिलती है, ग्रामीण विपणन केंद्र। अब शहरी जब मैं आपको दिखाऊंगा तो उसका दृश्य इससे बिल्कुल अलग होगा। तो यहां ये कौन सा केंद्र बना हमारा व्यापारिक, ग्रामीण। अब पढ़ते हैं, देखिए इसमें ये अर्धनगरीय केंद्र होते हैं। कैसे केंद्र होते हैं? अर्धनगरीय, पूर्णतः नगरीकरण नहीं होता है यहाँ पर। बड़े बड़े कस्बे होते हैं, छोटे छोटे गांव नहीं होते हैं बच्चों, जहां जनसंख्या ज्यादा हो, तथा निकटवर्ती बस्तियों का पोषण भी करते हैं। आसपास की जो बस्तियां हैं उनको क्या देते हैं, ये सेवाएं प्रदान करते हैं, अर्थात वस्तुएं उनको उपलब्ध कराते हैं। ये स्थानीय संग्रहण और वितरण केंद्र होते हैं बच्चों, याद रखना। पहले हमने कहा था व्यापारिक केंद्र क्या होते हैं, संग्रहण और वितरण के केंद्र। यहां जो वस्तुएं आई हैं कहां से आई हैं, यहां वस्तुओं की यदि बात करें स्थानीय, कहीं दूसरे बाजारों से नहीं आती, आसपास के स्थानीय क्षेत्र में जिन चीज़ों का उत्पादन होता है वो चीज़ें यहाँ पर आती हैं। फिर इनका क्या किया जाता है, वितरण किया जाता है, अर्थात यहाँ पर इनको बेच दिया जाता है इन मंडियों के अंदर। और देखिए ये अत्यंत अल्पवर्धित प्रकार के व्यापारिक केंद्रों के रूप में सेवा करते हैं। यहाँ व्यक्तिगत और व्यावसायिक सेवाएं सुविकसित नहीं होती हैं। याद रखना, यहाँ व्यक्तिगत और व्यावसायिक चीज़ें नहीं होती हैं। लोग आते हैं और बेच के चले जाते हैं, वस्तुओं का संग्रह और वितरण हो जाता है। व्यवसायीकरण इतना अच्छा नहीं होता है यहाँ पर। और देखिए इनमें से अधिकांश केंद्रों में मंडियां यानी थोक बाजार और फुटकर व्यापार क्षेत्र भी होते हैं। दोनों सामान हैं यहाँ पर, थोक व्यापारी भी हैं और फुटकर व्यापारी भी हैं यहाँ पर। ये स्वयं में नगरीय केंद्र नहीं है। कैसे केंद्र है? ग्रामीण केंद्र हैं, किंतु ग्रामीण लोगों की अधिक मांग वाली वस्तुओं और सेवाओं को उपलब्ध कराने वाले महत्वपूर्ण केंद्र होते हैं। इन मंडियों के अंदर या हम कहते हैं इन व्यापारिक केंद्रों में वे वस्तुएं सबसे ज़्यादा देखिए यहाँ पर होती हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों की मांग की क्या करती हों, पूर्ति करती हो। अब आगे बढ़ते हैं और देखिए बच्चों, ग्रामीण क्षेत्रों में आवधिक बाजार, इस तरह की देखिए हमें ग्रामीण क्षेत्रों में एक और रूप देखने को मिलता है। और आवधिक का होता है यहाँ पर अवधि से लिया गया, समय की अवधि से।
देखिए ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर इस तरह के बाजार काफी लगते हैं और इन बाजारों की यदि बात करें, साप्ताहिक बाजार सप्ताह के किसी एक दिन में या पाक्षिक पंद्रह दिन में, इस तरह के बाजार की देखिए प्रवृत्तियां पाई जाती है। बड़े-बड़े कस्बों के अंदर व्यापारी लोग आते हैं सप्ताह में एक दिन और विभिन्न प्रकार की जो ग्रामीण वस्तुएं हैं उनकी पूर्ति कराते हैं, जिसका एक चित्र दिखाया गया है। देखिए कपड़ों का एक बाजार जो सप्ताह में एक दिन या पंद्रह दिन में, अर्थात हम कह देते हैं पाक्षिक रूप से लगा हुआ बाजार है। तो देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में जहां नियमित बाजार नहीं होते, विभिन्न कालिक अंतरालों पर स्थानीय आवधिक बाजार लगाए जाते हैं। परीक्षा में पूछा जाए बच्चों आवधिक बाजार किसे कहते हैं, याद रखना एक समय की निश्चित अवधि के बाद दो बाजार लगाए जाते हैं, उन्हें कहा जाता है आवधिक बाजार। और ये परिदृश्य कहाँ का है? ग्रामीण क्षेत्र का परिदृश्य दिखाया गया है। और देखिए बच्चों इसमें ये साप्ताहिक पाक्षिक बाजार होते हैं जहां आसपास के क्षेत्रों से लोग आकर समय-समय पर अपनी आवश्यक जरूरतों को क्या करते हैं, पूरा करते हैं। और देखिए बच्चों ये बाजार निश्चित तिथि दिन पर लगते हैं, यानी जो निश्चित तिथि और जो दिन तय किया जाता है, जैसे अधिकतर तो देखिए रविवार के दिन देखिए बाजार लगते हैं इस तरह के, और एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगते रहते हैं। आज इस ग्रामीण परिवेश में, अगला सप्ताह अगले ग्रामीण परिवेश में ये लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या करते रहते हैं, स्थानांतरित होते भी रहते हैं। ऐसे बाजारों को क्या कहा जाता है बच्चों, आवधिक बाजार कहते हैं। अब पढ़ते हैं हम दूसरे प्रकार के बाजार, नगरीय केंद्र। और नगरीय केंद्र में देखिए बच्चों एक, अ, यहाँ पर एक बड़ी दुकान का, अ, या हम कहें कि एक व्यापारिक केंद्र का आपको क्या दिखाया गया, चित्र दिखाया गया है। और ध्यान से देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे वस्तुएं व्यवस्थित रूप से जमी हुई हैं। और दूसरा यहाँ पर देखिए कि यहाँ एक बहुत बड़े देखिए रूप के अंदर चीजें आपको मिल जाएंगी और व्यवस्थित रूप से आपको मिलेंगी। तो ये कहाँ का बाजार का केंद्र है, नगरीय शहरी जिसे हम कहते हैं, वहाँ के बाजार की ये देखिए आपको एक चित्र है। ये होते क्या है, बात करते हैं। यहाँ अधिक विशिष्टीकृत नगरीय सेवाएं मिलती हैं, यहाँ ग्रामीण क्षेत्रों वाली चीजें नहीं मिलती हैं, विशिष्टीकृत सेवाएं मिलती हैं, यहाँ पर वस्तुएं मिलती हैं। इनमें न केवल साधारण वस्तुएं और सेवाएं बल्कि लोगों द्वारा वांछित अनेक विशिष्ट वस्तुएं वे सेवाएं भी उपलब्ध होती हैं। याद रखना यहाँ पर बार-बार इस शब्द पर जोर दिया जा रहा, विशिष्ट प्रकार की वस्तुएं प्राप्त होती हैं यहाँ पर।
ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो ग्रामीण वस्तुएं थी वहां पर, ग्रामीणों की आवश्यकताओं की पूर्ति कराने वाली वस्तुएं थी। यहाँ कैसी हैं? विशिष्ट। और आगे बात करते हैं नगरीय केंद्र, इसलिए विनिर्मित पदार्थों के साथ साथ यहाँ जो वस्तुएं आती हैं कौन सी आती? कच्चा माल नहीं आता, विनिर्मित आता है, जिनको उद्योगों में क्या किया जाता है? निर्माण किया जाता है। और देखिए आगे विशिष्टीकृत बाजार भी प्रस्तुत करते हैं, जैसे श्रम बाजार। यहाँ पर देखिए विभिन्न प्रकार के श्रमिक मिलेंगे। आवासन, घरों की बात कर रहे हैं, अर्धनिर्मित एवं निर्मित उत्पादों का बाजार। इनमें शैक्षिक संस्थाओं और व्यवसायियों को की सेवाएं जैसे अध्यापक, ये भी मिलेंगे, वकील, परामर्शदाता, डॉक्टर्स जिसे कहते हैं चिकित्सक, दांतों का डॉक्टर और पशु चिकित्सक आदि उपलब्ध होते हैं। ये हमारी पाठ्य पुस्तक में कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जो देखिए नगरीय केंद्रों पर हमें उपलब्ध होते हैं, क्योंकि यहाँ सेवाएं क्या है, विशेषीकृत होती हैं, या हम कह देते हैं जिनको विशिष्ट सेवाएं होती हैं। अपने अपने क्षेत्रों में लोग क्या होते हैं, दक्ष होते हैं। और यहाँ केवल वस्तुएं नहीं मिलती, वस्तुओं के अलावा देखिए विभिन्न प्रकार की विशिष्ट सेवाएं भी मिलती हैं। तो ये कौन से केंद्र हैं बच्चों, इनकी हम बात कर रहे हैं, ये कहलाते हैं हमारे नगरीय केंद्र। अब देखिए हम चलते हैं व्यापार और वाणिज्य के बाद द्वितीय देखिए जो हमारे तृतीय प्रकार का क्रियाकलाप है और जिसका नाम क्या है बच्चों, परिवहन। तो दूसरे नंबर पर कौन सा आता हमारा, या तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत परिवहन। फिर उसके बाद पढ़ेंगे हम संचार और उसके बाद पढ़ेंगे हम सेवाएं। तो देखिए बच्चों यहाँ पर कुछ परिवहन के आपको साधन दिखाए गए हैं, जैसे यहाँ पर देखेंगे रेल, उसके बाद यहाँ देखेंगे वायुयान, और उसके बाद देखिए यहाँ पर आप देखेंगे सड़क मार्ग, और उसके बाद यहाँ देखेंगे जल मार्ग। तो यहाँ मार्ग देखिए, यहाँ स्थल मार्ग, ये भी स्थल मार्ग, ये वायु मार्ग और ये जल मार्ग। तीन प्रकार के मार्ग होते हैं और तीन प्रकार के मार्गों के ऊपर देखिए विभिन्न प्रकार के परिवहन के साधन चलते हैं, जैसे ट्रेन, यहाँ देखिए सड़क मार्ग पर विभिन्न प्रकार के देखिए यहाँ ट्रक, बस वगैरह। और यदि हम वायु परिवहन की बात करें तो यहाँ वायुयान, और जल परिवहन की बात करें तो जलयान। तो कहने का मतलब यह है कि परिवहन होते क्या हैं, जो वस्तुएं और सेवाएं हैं उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाने और ले जाने का काम जो किया जाता है, किसमें किया जाता है बच्चों, परिवहन में किया जाता है। तो यहाँ हम बात करते हैं परिवहन की। परिवहन एक ऐसी सेवा अथवा सुविधा है जिससे व्यक्तियों, विनिर्मित माल तथा संपत्ति को भौतिक रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। तो ये वो साधन है जो एक स्थान से दूसरे स्थान के ऊपर वस्तुओं को, सेवाओं को लाने ले जाने का क्या करते हैं, काम करते हैं। और देखिए बच्चों आगे पढ़ते हैं, यह मनुष्य की गतिशीलता की मूलभूत आवश्यकता को पूरा करने हेतु निर्मित एक संगठित उद्योग भी है। तो परिवहन को किसकी उपमा दे दी? एक संगठित उद्योग की भी उपमा दी गई है। आगे देखिए, आधुनिक समाज वस्तुओं के उत्पादन, वितरण, वस्तुओं का क्या है? उत्पादन, वितरण और उपभोग में सहायता देने के लिए तीव्र और सक्षम परिवहन व्यवस्था चाहते हैं। कुछ ऐसी वस्तुएं भी होती हैं जो जल्दी खराब हो जाती हैं, उनके लिए क्या चाहिए? तीव्र परिवहन चाहिए। और उसके अलावा देखिए, एक तरह से हम और कहें, इन वस्तुओं के साथ-साथ जो देखिए हमारे कार्मिक होते हैं, जो देखिए रोजगार के अंदर लगे होते हैं, वो एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए किनको काम में लेते हैं? परिवहन के साधनों को काम में लेते हैं। परिवहन को किलोमीटर दूरी, समय दूरी और लागत दूरी के खर्च के रूप में मापा जाता है, क्योंकि परिवहन देखिए एक तो किसके रूप में? किलोमीटर दूरी, दूरी का मापन किसमें करते हैं? किलोमीटर में। और फिर दूसरी चीज पर इस पे जो ध्यान दिया जाता वो क्या है? समय पर। और तीसरी चीज देखिए लागत, जितनी ज़्यादा दूर माल जाएगा उसकी लागत बढ़ेगी, उसका संबंध किससे है? देखिए दूरी। और जब देखिए दूरी पर अधिक जाएगा तो समय भी क्या लगेगा बच्चों? समय भी अधिक लगेगा, जिनसे परिवहन की लागत जो खर्चा है क्या होता है? प्रभावित होता रहता है। इस तरह से देखिए हम यहाँ पर इन चीज़ों को देखते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और देखिए परिवहन को प्रभावित करने वाले कारक। अब जो हमारा ये परिवहन है ये अनेक देखिए कारकों से प्रभावित होता है और हमने कुछ कारक लिखे हैं जो हमारी पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं बच्चों। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया है उच्चावच। उच्चावच का मतलब देखिए सीधा सा होता है पर्वत, पठार और मैदान। ये देखिए बच्चों, पर्वत, पठार और मैदान। अब आप देखिए उच्चावच परिवहन को अत्यधिक, क्या पर्वतों के ऊपर परिवहन के जो रास्ते हैं या परिवहन का जिसे हम कहते हैं जाल आसानी से बिछाया जा सकता है क्या? नहीं बिछाया जा सकता। पठारों पर भी देखिए इतना संभव नहीं है। तो परिवहन का जाल सबसे अधिक कहाँ मिलेगा हमें? मैदानों में मिलता है। तो इसलिए इसको प्रभावित कौन करता है? उच्चावच। और देखिए बच्चों, परिवहन के साधनों की उपलब्धता सबसे बड़ी बात है कि आपको परिवहन का साधन देखिए कौन सा उपलब्ध है कौन सा नहीं है। आपको देखिए दूसरे देश में जाना है और जल्दी जाना है, अगर आपके पास वायुयान उपलब्ध नहीं है तो क्या आप जा सकते हैं? नहीं जा सकते बच्चों। इसलिए हमें किसकी जरूरत पड़ेगी? वहां पर वायुयान की। और जल मार्ग से यदि जाएंगे तो समय अधिक लगेगा। इसलिए देखिए परिवहन के साधनों की क्या कही गई है? उपलब्धता की कितनी उपलब्धता है देश के अंदर। दूसरा देखिए मांग, और मांग हमेशा निर्भर करती है बच्चों जनसंख्या पर। किस पर निर्भर करती है मांग? जनसंख्या का आकार।
अगर किसी देश में जनसंख्या का आकार बड़ा है तो परिवहन की मांग क्या होगी? अधिक होगी। और यदि जनसंख्या का आकार छोटा है तो परिवहन के साधनों की मांग क्या होगी? कम होगी बच्चों। और देखिए मार्गों की स्थिति, अब देखिए विभिन्न प्रकार के मार्ग होते हैं, जल मार्ग, वायु मार्ग, स्थल मार्ग और रेल मार्ग। इनकी स्थिति पर भी निर्भर करता है। दो स्थानों के बीच में यदि हम बात करें, जैसे एक सड़क मार्ग है और उसके दो स्थान है, दोनों स्थानों के बीच के अंदर यदि सड़क अच्छी नहीं है तो समय भी ज़्यादा लगेगा और लागत भी अधिक लगेगी। और यदि दो स्थान है और सड़क मार्ग बहुत ही अच्छा है, साफ सुथरा, किसी प्रकार की कोई बाधाएं नहीं है, अवरोध नहीं है, तो लागत भी कम हो जाएगी यहाँ पर, क्योंकि खर्चा कम आएगा, टूट फूट कम होगी। तो ये चीज़ भी क्या करती है, मार्गों की स्थिति भी क्या करती है, प्रभावित करती है। देखिए, और देखिए विकास का स्तर, सीधी सी बात है, ये भी एक महत्वपूर्ण कारक है। यदि अर्थव्यवस्था विकसित है तो उसके मार्ग भी अपने आप में कैसे होंगे, विकसित होंगे। यदि अर्थव्यवस्था विकासशील है तो वहाँ पर भी परिवहन मार्गों का इतना जाल नहीं पाया जाएगा, वहाँ अभिगम्यता इतनी सुलभ नहीं होगी। इस तरह से अब हम आगे बढ़ते हैं और देखिए परिवहन से संबंधित कुछ शब्दावली दी हुई है अपनी पाठ्य पुस्तक में, देखिए, और वो परि-, परिभाषिक जो शब्दावली है उसको हम यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले एक शब्द दिया है नोड। नोड की बात करें, देखिए एक स्थान से दूसरे स्थान और दूसरे स्थान से तीसरे स्थान। तो देखिए ये एक स्थान है और एक स्थान ये है और एक स्थान ये, इन दोनों स्थानों को जोड़ने वाला ये बीच का भाग क्या कहलाएगा, नोड कहलाता है। और दूसरा एक शब्द दिया है योजक। योजक देखिए इन दो देखिए स्थान हैं, इन दोनों स्थानों को ये जो बीच का भाग है जोड़ने वाला, ये भाग क्या कहलाता है, योजक कहलाता है। तो ये शब्दावली दी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं दो या अथवा अधिक मार्गों का संधि स्थल। जैसे एक मार्ग ये और एक मार्ग ये, इन दोनों का संधि स्थल क्या कहलाता है, नोड। एक उद्गम बिंदु, एक गंतव्य बिंदु अथवा मार्ग के सहारे कोई बड़ा कस्बा क्या कहलाता है, नोड कहलाता है। क्योंकि जहां दोनों सड़कें आकर मिल रही हैं या दोनों मार्ग आके मिल रहे हैं तो वहां कोई ना कोई कस्बा डेवलप हो जाता है। वो कस्बा भी क्या कहलाएगा, नोड बिंदु कहलाएगा, क्योंकि इसमें एक उद्गम है और एक गंतव्य। तो इन दोनों के बीच वाला भाग क्या कहलाता है, नोड। उसके बाद दे रखा है योजक। प्रत्येक सड़क जो दो नोडों को जोड़ती है योजक कहलाती है। एक विकसित जाल तंत्र में अनेक योजक होते हैं, जिसका अर्थ है कि स्थान सुसंबद्ध है। अब देखिए हम एक स्थान और बना लेते हैं।
अब यहां देखिए एक नोड ये है, एक नोड ये है, इन दोनों को जोड़ने वाला क्या है? योजक। और ये ऐसा योजक बन गया क्योंकि ये ऐसे भी जुड़ सकते थे, लेकिन हमने कैसे जोड़ा? इस तरह से देखिए। तो ये तो नोड है और ये योजक है। दो शब्द दिए थे अपनी पाठ्य पुस्तक के अंदर जिनको हमने जाना परिवहन के अंदर। अब देखिए हम चलते हैं संचार। अगली जो देखिए तृतीयक जो क्रियाकलाप है अपने कोर्स में बच्चों कौन सा आता है? संचार। पहला कौन सा पढ़ा था हमने? सबसे पहले यदि याद हो तो व्यापार। दूसरा कौन से पढ़ा? परिवहन। और तीसरा कौन सा आ गया बच्चों? संचार। अब देखिए इसकी बात करते हैं। संचार सेवाओं में शब्दों और संदेशों, तथ्यों और विचारों का संप्रेषण सम्मिलित होता है। इसके अंदर देखिए यदि हम बात करें संचार के ना, इसके अंदर संचार में यदि हम बात करें तो किन चीज़ों को शामिल किया गया है? शब्द हो सकते हैं, संदेश हो सकते हैं, तथ्य हो सकते हैं, विचार हो सकते हैं, उनका क्या है? आदान प्रदान। और देखिए लेखन के आविष्कार ने संदेशों को संरक्षित किया और संचार को परिवहन के साधनों पर निर्भर करने में सहायता की। और देखिए ये वास्तव में हाथ, पशुओं, नाव, सड़क, रेल, वायु द्वारा परिवहित होते हैं। तो कहने का मतलब है संचार के लिए कौन-कौन से साधन बताए गए? एक तो हाथ से, एक हाथ से दूसरे हाथ में, दूसरे पशुओं के माध्यम से, क्योंकि पशुओं से हम सामान को लाते और ले जाते हैं, और उसके बाद नाव, सड़क, रेल और वायु द्वारा परिवहित होते हुए बताए गए हैं इसके अंदर। अब आगे चलते हैं देखिए, और यही कारण है कि परिवहन के सभी रूपों को संचार पथ कहा जाता है। जिस पथ पर देखिए क्या किया जाता है, संचार किया जाता है, उस पथ को कहा जाता है संचार पथ बच्चों। और आगे जहां परिवहन जाल तंत्र सक्षम होता है वहां संचार का फैलाव सरल होता है। तो देखिए संचार का संबंध किससे जोड़ा गया है? संचार का संबंध जोड़ा गया परिवहन से। और जहां परिवहन तंत्र अच्छा होगा, सक्षम होगा, वहां संचार तंत्र भी उतना ही विकसित और सक्षम होगा बच्चों। जैसे और देखिए मोबाइल, दूरभाष और उपग्रहों जैसे कुछ विकासों ने संचार को परिवहन से मुक्त कर दिया। अब देखिए कुछ ऐसी चीज़ें मोबाइल, दूरभाष और सैटेलाइट यानी उपग्रह, इनमें हमें परिवहन के साधनों की आवश्यकता नहीं होती। यहाँ हम बैठे-बैठे मोबाइल से अनेक व्यक्तियों से जो हमसे काफ़ी दूर हैं उनसे क्या कर सकते हैं, संचार कर सकते हैं, यानी बातचीत कर सकते हैं। अब आगे देखिए अपने इसमें आता है दूर संचार। संचार का एक रूप है जिसका नाम क्या है, दूर संचार। दूर से बैठे बैठे देखिए हम संचार करें तो उसको क्या कहते हैं, दूर संचार। देखिए बच्चों दूरसंचार का प्रयोग विद्युतीय प्रौद्योगिकी यानी तकनीकी के विकास से जुड़ा है। संदेशों को, संदेशों के भेजे जाने की गति के कारण इसने संचार में क्रांति ला दी। यहाँ किसको काम में लिया है? विभिन्न प्रकार के विद्युत से चलने वाले उपकरणों को। और देखिए रेडियो और दूरदर्शन भी समाचारों और देखिए समाचारों, चित्रों व दूरभाष कालों का पूरे विश्व में विस्तृत श्रोताओं को प्रसारण करते हैं और इसलिए इन्हें जनसंचार माध्यम भी कहा जाता है। दूरसंचार को क्या कहा जाता है बच्चों? जनसंचार का माध्यम भी कहा जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए अंतिम अपनी आती है, इसमें क्या आती है? सेवाएं। और सेवाओं की बात करें तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं विभिन्न प्रकार की सेवाओं को, जैसे एक सेवा देख रहे हैं धोबी घाट, दूसरा देखिए यहाँ पर देख रहे हो टेक्नोलॉजी पर आधारित, जिसमें किसको दिखाया गया? उच्च सेवाओं वाले व्यक्तियों को दिखाया गया, डॉक्टर्स जो क्या कर रहे हैं? रिसर्च कर रहे हैं, शोध कर रहे हैं। और यहाँ एक निम्न प्रकार की सेवाओं को दिखाया गया है, जैसे धोबी घाट। तो सेवाएं क्या हैं? सेवाएं देखिए मानव द्वारा किए जाने वाले क्रियाकलाप, जो तृतीय क्रियाकलाप का महत्वपूर्ण भाग आता है। देखिए सेवाएं विभिन्न स्तरों पर पाई जाती हैं, प्रत्येक स्तर पर सेवाएं होती है, जैसे डॉक्टर की सेवाएं, धोबी की सेवाएं, और उसके अलावा घर में खाने बनाने वाली की सेवाएं। कुछ सेवाएं उद्योगों को चलाती हैं, कुछ लोगों को और कुछ उद्योगों और लोगों दोनों को। उदाहरण परिवहन तंत्र। अब देखिए कुछ सेवाएं उद्योगों को चलाती है तो कुछ लोगों को चलाती है, कुछ दोनों को चलाते हैं। अब बच्चों एक सवाल आता है, सेवाएं कितने प्रकार की होती है? सेवाएं कई प्रकार की, जैसे हम कह सकते हैं निम्न स्तरीय सेवाएं, उच्च स्तरीय सेवाएं अपनी किताब में दी गई हैं, व्यक्तिगत सेवाएं और व्यावसायिक सेवाएं। इस तरह से देखिए कुछ वर्गीकरण किया गया। यहां आप देख रहे हैं धोबी घाट, ये कैसी सेवा है बच्चों? निम्न स्तरीय सेवा है। यहाँ देखिए डॉक्टर्स को देख रहे हैं आप, जो रिसर्च करता है, डॉक्टर्स हैं, इनको किस में शामिल किया जाता है? इनको शामिल किया जाता है उच्च सेवाओं में। अब इनके हम उदाहरण देखते हैं। एक आती है निम्न स्तरीय सेवाएं, पंसारी की दुकानें और धोबी घाट। कैसी सेवाएं बच्चों? निम्न स्तरीय। उसके बाद आती है उच्च स्तरीय सेवाएं। उच्च स्तरीय सेवाओं में देखिए लेखाकार, उसके बाद परामर्शदाता, और कौन आते हैं? चिकित्सक। और देखिए एक रूप आता है व्यावसायिक सेवाएं, जिनका संबंध किससे होता है? किसी ना किसी व्यवसाय से होता है, और वो अपने व्यवसाय में व्यक्ति क्या होते हैं? दक्ष होते हैं, कुशल होते हैं अपनी सेवाओं में। स्वास्थ्य की देखभाल, अभियांत्रिकी यानी इंजीनियर, विधि यानी वकील, और उसके बाद मैनेजमेंट जिसे कहते हैं प्रबंधन। तो इस तरह की सेवाएं कैसी सेवाएं हैं? व्यावसायिक सेवाएं। कुछ सेवाएं और देखेंगे जो व्यक्तिगत सेवाएं होती हैं, जैसे व्यक्तिगत सेवाएं दैनिक जीवन में काम को सुविधाजनक बनाने के लिए लोगों को जो सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं उन्हें व्यक्तिगत सेवाएं कहते हैं, जैसे मोची, उसके अलावा गृहपाल, ये खानसामा, और उसके अलावा देखते हैं हम माली। ये सारी सेवाएं कैसी होती हैं? व्यक्तिगत सेवाएं। तो इस तरह से व्यक्तिगत सेवाएं, व्यावसायिक सेवाएं, और उसके अलावा हमने निम्न स्तरीय सेवाएं और उच्च स्तरीय सेवाओं को हमने यहाँ पर देखा। और देखिए बच्चों, तृतीय क्रियाकलापों में संलग्न लोग, अपनी किताब में एक एनालिसिस दिया गया है, विश्लेषण किया गया है, जो तृतीय क्षेत्रों में जो लोग लगे हैं उनके बारे में कुछ तथ्य बताए गए हैं। देखिए, अधिक विकसित देशों में कर्मियों का अधिकतर प्रतिशत इन सेवाओं में लगा है। तो सीधा सा है, जो विकसित देश हैं वहां पर लोग कौन सी सेवाओं में लगे हुए हैं? तृतीयक क्रियाकलापों में लगे हुए हैं। जबकि अल्प विकसित देश में 10% से भी कम लोग इन सेवाओं में लगे। परीक्षा में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, विकसित देशों में कौन सी सेवाओं का चलन है? याद रखना बच्चों, तृतीय प्रकार की, यानी तृतीय क्रियाकलाप। और उसके अलावा पूछा जाता है अविकसित या अल्प विकसित देशों में इन सेवाओं का कितना प्रतिशत है? मात्र 10% है। देखिए यहाँ। और देखिए बच्चों, इस सेक्टर में रोजगार की प्रवृत्ति बढ़ रही है, धीरे धीरे इसमें क्या बढ़ रही है? रोजगार की प्रवृत्ति। जबकि प्राथमिक और द्वितीय क्रियाकलापों में यह अपरिवर्तित है अथवा घट रही है। तो देखिए, प्राथमिक और द्वितीय क्रियाकलापों के अंदर रोजगार की स्थिति को देखें, वहां घट रही है, और सेवा वाला जो क्षेत्र है, तृतीयक जो क्रियाकलाप है, उसमें क्या हो रही है? बढ़ रही है। तो इस तरह से बच्चों आज हमने पढ़ा तृतीयक क्रियाकलाप, और तृतीयक क्रियाकलाप में किस किस को पढ़ा हमने, बिंदुवार देखिए, हमने एक एक क्रियाकलाप को पढ़ा। जैसे सबसे पहले व्यापार को पढ़ा, उसके बाद बच्चों हमने पढ़ा परिवहन को पढ़ा, उसके बाद संचार को पढ़ा, और अंत में हमने पढ़ा सेवाओं को पढ़ा और उनकी स्थिति को देखा विकसित और विकासशील देशों में। इस तरह से आज का हमारा देखिए ये जो बिंदु था तृतीयक व्यवसाय क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। बच्चों अच्छे से याद कर लेना, अगले वीडियो में हम कौन सा लेके आएंगे, आगे के जो हमारे व्यवसाय हैं, चाहे चतुर्थक व्यवसाय हो या पंचम व्यवसाय हो। तब तक के लिए बच्चों आप सबको धन्यवाद। सबको पुनः एक बार मेरा नमस्कार बच्चों।